Hi guys, welcome to my channel, it's Tina. So आज की जो रीडिंग है वो इस बारे में होने वाली है कि aapki shadi kis se hogi और वो love marriage होगी या arranged marriage होगी। सो, अगर you have a partner in your life या आप किसी से शादी करना चाहते हैं, कोई क्रश है या शादी से रिलेटेड आपका कुछ भी क्वेश्चन है तो आज की रीडिंग आपके लिए है, आप उसे देख सकते हो। timeless है, आप जब भी देखोगे आपसे मैच करेगी, रेजोनेट करेगी ज़रूर। और यहाँ पर हम आज इनिशियल नेम इनिशियल्स पे बेस्ड रीडिंग करेंगे। तो जो लोग नए हैं उनके लिए मैं बता दूं कि आपको क्या करना है, अपने नाम की जो फर्स्ट लेटर है, आपका इनिशियल है जो नेम का, उसके अकॉर्डिंग पाइल को चूज़ करना है। जैसे सपोज अगर आपका नाम Tina है तो आप टी लेटर को यहाँ पे देखिए, जैसे टी लेटर इस पाइल नंबर टू में है तो पाइल नंबर टू आज आपके लिए है, तो आप पाइल नंबर टू चूज़ करिए और फिर उसके बाद आपकी रीडिंग मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। और वैसे अगर आपका लग रहा है कि आपका जो आंसर है वो पाइल नंबर वन में है, अगर आपको लग रहा है आप पाइल नंबर वन चूज़ करना चाहते हैं तो आप चूज़ कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पे यही कहूँगी कि आप एक पाइल को चूज़ करो, चाहे कोई सी भी चूज़ करो। जिनको कन्फ्यूजन होती है चूज़ करने में तो वो अपने नेम के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप आराम से देख सकते हो कि कौन सी पाइल में कौन सा लेटर लिखा हुआ है। मैं बता देती हूँ, जहाँ से यहाँ पर A C E ji I K M O Q S U W और वाई लिखा हुआ है। तो जिनका भी नेम इस लेटर से स्टार्ट होता है वो इस पाइल को चूज करिए, और जिनका भी नेम इस लेटर से स्टार्ट होता है like B D F H J L N P R T V X Z, तो वो इस पाइल को चूज कर सकते हैं, ठीक है। I guess हम क्लियर कर चुके हैं यहाँ पर कि हमें किस तरीके से पाइल्स को चूज करना है, ठीक है। अब इस रीडिंग में हम love marriage, arranged marriage इस टॉपिक को भी कवर करेंगे कि जैसे अगर आपकी love marriage होगी या नहीं, या फिर love कम arranged marriage होगी वो, या फिर आपको किस तरह से डिसीजन लेना पड़ेगा अपनी शादी को लेकर, तो किस तरह की वाइब्स रहने वाले आपकी शादी की, तो वो चीज़ें भी हम आज की रीडिंग में कवर करेंगे। उसके अलावा आज अभी अभी हम करते हैं स्टार्ट आज की पॉजिटिव एफर्मेशन से। सो, आज की पॉजिटिव एफर्मेशन होने वाली है I am open to receive all the abundance that universe has to give me. So इस एफर्मेशन का मतलब ये है कि आप यूनिवर्स को बोल रहे हो कि you are open to receive, मतलब जो यूनिवर्स आपको ब्लेसिंग्स देना चाहते हैं उन सब ब्लेसिंग्स के लिए आप ओपन हो। इस मैनिफेस्टेशन का, इस एफर्मेशन का ये मतलब है। तो आप इसको चाहें तो एक जर्नल बना के ब्लू पेन से लिख सकते हैं। फाइव टाइम्स लिखिए, मिनिमम फाइव टाइम्स लिखिए, बाकी मैक्सिमम आप बहुत ज़्यादा बार भी लिख सकते हो, लाइक टेन टाइम्स लिख सकते हो, eleven, twenty two, thirty three, fifty five times, जितना आपका मन करे। अगेन मैं आपको बता देती हूँ, बाकी मैं कमेंट सेक्शन में भी लिखूंगी आज की पॉजिटिव एफर्मेशन जो है, I am open to receive all the blessings that universe has to give me. Thank you universe. So अभी हम स्टार्ट करते हैं विद पाइल नंबर वन आज की रीडिंग। Good luck.
Hello pile number one, welcome to pile number one. जो जिन्होंने भी पाइल नंबर वन को चूज़ किया था, देख लेते हैं आज की रीडिंग आपसे क्या कहना चाह रही है। आप किस तरह के पर्सन से शादी करोगे, किससे होगी आपकी शादी, और वो love marriage होगी या arranged marriage होगी। तो चलिए यहाँ पर बात करते हैं। अगर हम वहाँ पे आपकी शादी के बारे में देखें तो ऐसा लगता है बहुत सारे लोग जो पाइल नंबर वन देख रहे हैं, आपकी लाइफ में कोई ना कोई है जिससे आप चाहते हो आपकी शादी हो जाए, या फिर you have that imagination in your mind कि आप किस तरह से और किस इंसान से शादी करना चाहते हैं। अगर पाइल नंबर वन के लोग, मैं बोलूँगी, अगर love marriage करना चाहते हैं तो, तो गुड न्यूज़ ये है कि आपकी love marriage हो सकती है। There are strong chances love marriages के आपके लिए। हालांकि आपका जो रिश्ता होगा ना, देखो बहुत सारे लोगों के लिए बहुत लंबा रिश्ता हो सकता है कि आपका पाँच छः साल का रिश्ता रहा हो, उससे ज़्यादा का हो, तो एक लॉन्ग रिलेशनशिप हो सकता है जिसमें आपने हार्डशिप्स भी देखी हैं, दुख भी देखे हैं, और कई बार ऐसी फीलिंग्स भी हुई हैं कि आप बिल्कुल ना खुश थे लेकिन स्टिल आपने गिव अप नहीं करा, आपके पर्सन ने भी गिव अप नहीं करा, तो ये रिश्ता इतना लंबा चला है। कुछ के लिए it's a very long relationship, like नौ दस साल का रिलेशनशिप होगा। So it's a very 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 long relationship and आपने काफ़ी अच्छा टाइम देखा। शुरू का टाइम बहुत खूबसूरत था, बहुत अच्छा था। उसके बाद आपने ऑब्वियसली निराशाजनक टाइम भी देखा है, बहुत हार्डशिप वाला टाइम भी देखा है, स्ट्रगलिंग पीरियड भी देखा है। मतलब आपको ऐसा लगता होगा कि हर दिन बहुत बुरा है, हर दिन आपको मतलब एनजाइटी हो रही है, परेशान हो रहे हो आप, बट ठीक है। उसके बाद ना मेरे को ऐसा लगता है आप लोगों की फाइनेंशियल कंडीशन बहुत ज़्यादा सुधरी। जैसे हो सकता है आपने जॉब कर रही हो, आपके पार्टनर ने जॉब कर ले, और फिर जैसे होता है ना आप लोग उस पावर में होते हो, आपके पास वो अथॉरिटी होती है कि आप अपनी फैमिली को बोल सकते हो कि that we are independent and we want to get married to each other. तो वो चीज़ यहाँ पे बहुत हेल्प करने वाली है। अगर आप उस फेज़ में हो जहाँ पर आप अपने पेरेंट्स से बात करना चाहते हो शादी के लिए, तो पहली चीज़ जो मैं यहाँ पे आपको एडवाइस दूंगी इन टैरो कार्ड्स की तरफ से, वो ये कि फर्स्ट बी इंडिपेंडेंट, पैसा कमाओ, इंडिपेंडेंट हो जाओ, एक अच्छी जॉब ढूंढ लो जिससे आपको लगता है कि आप अपना पूरा खर्चा निकाल सकोगे, तो आपके पेरेंट्स को मानना पड़ेगा आपकी बातों को। एक तो आप बहुत कॉन्फिडेंस में आ जाओगे उस चीज़ से, दूसरा आप अपने पेरेंट्स को फिर मना पाओगे। हालांकि अपने पेरेंट्स को मनाना आपके लिए स्टिल ईजी नहीं होगा, घर है, घर में कलेश तो होगा। हो सकता है उनको पहले ही पता चल जाए, जब आप उनको बताना चाहो उससे पहले शायद उनको पता चल जाए आपके रिलेशनशिप के बारे में, या फिर जब तक आपकी जॉब ना हो तब तक पता चल जाए, तो वो गुस्सा होंगे बहुत ज़्यादा, परेशान भी होंगे, आपके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस भी लगा सकते हैं। हो सकता है जैसे आपको बोल दे कि नहीं ये शादी तो नहीं हो सकती, या फिर ये लड़का तो, यार ये लड़की तो बिल्कुल पसंद नहीं है, हमें तो नहीं पसंद कि तुम इससे शादी करो। हो सकता है वो अब्यूजिव हो जाए। कुछ केसेस में तो लगता है आपको पेरेंट्स की मार भी पड़ सकती है, लाइक चाटा वाटा खाना पड़ जाए प्यार के चक्कर में।
तो प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, बट आपकी ना जो love का arrange marriage लिखी है बहुत सारे लोगों के लिए, ठीक है, चाहे आप love marriage कर लो तो वो घर वालों की मर्जी से ही होगी, वो एंड में मान जाएंगे आप, चाहे मतलब कितना भी आपको लग रहा हो कि यार वो बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहे हैं या बहुत ज़्यादा चिल्ला रहे हैं, आप मना करे जा रहे हैं, बट नहीं, बाद में वो मान जाएंगे। ऐसा नहीं है कि वो परेशान करते रहेंगे आपको, वो एक उनको अश्योरिटी चाहिए कि जिस बंदे को आपने चूज़ करा है वो बंदा सही है, तो वो अश्योरिटी के बाद वो डेफिनेटली मान जाएंगे शादी के लिए। और आप लोगों की शादी होगी बड़ी धूमधाम से होगी। एक चीज़ मुझे थोड़ी सी लगती है कि आपका ना ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, बेशक आपको लगता हो कि आप एक दूसरे के सोलमेट हो, बट आपकी ट्विन फ्लेम एनर्जी है ना वो बहुत ज़्यादा हावी है। तो ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, और ट्विन फ्लेम कनेक्शंस में ना कई बार बहुत ज़्यादा झगड़ा होता है, इनकम्पैटिबल से हो जाते हैं लोग, तो झगड़ा बहुत करोगे यार, भसड़ बहुत मचाओगे आपस में <laughs> लेकिन यार रिलेशनशिप निभा लोगे। मतलब एक बार शादी हो जाएगी ना, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, मतलब प्यार से भी रहोगे, झगड़ते भी रहोगे, लेकिन जिंदगी हंसते हंसते काट लोगे, मतलब लड़ते झगड़ते हंसते हंसते प्यार से, ड्रामों से, but in a cool way. ऐसे ड्रामे नहीं ना जिसमें रिश्ता टूटने की बात होती है, मतलब अंदर ही अंदर आप लोगों को पता होगा कि बेशक देखो हमारी झगड़ा वगैरह हो रहा है, कहीं कहीं सोच नहीं मिलती है, पर आपको पता है आपको एक दूसरे के साथ की आदत है। तो मैं इसको ना इस रिलेशनशिप को टॉक्सिक या अब्यूजिव नहीं कहूँगी, मतलब आप दोनों ही एक जैसे हो, तो जैसा बिहेवियर आपका है वैसा ही आपके पार्टनर का है। तो कई बार जैसे होता है ना, आप गुस्सा हो रहे हो तो वो भी गुस्सा हो रहे हैं, तो लड़ाई थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। आप लोगों को लगता है कि अरे यार कितना लड़ लिए, कितना लड़ लिए, लेकिन फिर आपको अंदर से तो पता होता है कि देखो अभी लड़ रहे हैं, फिर हमने दस पंद्रह मिनट बाद वैसा का वैसा हो जाना है, फिर एक दूसरे से बात करनी है, फिर एक दूसरे के साथ जेलअप हो जाना है। तो उस तरह का रिलेशनशिप है। मैं यहाँ पे ये नहीं कर सकती रीडिंग को देखते हुए कि कोई भी यहाँ पे एक विक्टिम है या दूसरा अब्यूजिव है, ठीक है। आप दोनों का रिलेशनशिप मतलब इक्वली एक दूसरे के लिए अब्यूजिव है, मतलब एक जना अगर चिल्ला रहा है तो दूसरा भी चिल्लाएगा बराबर का, तो एक इक्वालिटी तो है आपके रिलेशनशिप में, विच इज़ गुड। देखो मुझे ऐसा लगता है, मतलब this is my personal view, होता ये है कि अगर एक जना चिल्ला रहा हो और दूसरे को ही हमेशा सुनना पड़े तो वो बहुत बुरा हो जाता है ना, एक बंदा हमेशा सहन करता रहे। लेकिन अगर दोनों ही चिल्ला रहे हैं एक दूसरे के ऊपर, दोनों ही अपने आप को एक्सप्रेस कर पा रहे हैं एक रिश्ते में, तो ऐसा रिश्ता फिर भी उस रिश्ते से बेटर है। बाकी आइडियल सिचुएशन तो यही है कि झगड़े कम से कम हो या फिर एक दूसरे को ज़्यादा समझे, कंपैटिबिलिटी हो, लेकिन कोई बात नहीं, हमेशा ऐसा होना चाहिए ना कि एक जना चिल्ला रहा है तो दूसरा शांत हो जाए, फिर दूसरा चिल्ला रहा है तो पहला शांत हो जाए, तो इस तरह से होना चाहिए, बट ज़रूरी थोड़ी ना ऐसा होए। So overall it's, it's a good thing कि <laughs> चिल्ला रहे हो या नहीं चिल्ला रहे हो, दोनों अपनी फीलिंग्स को इक्वली एक्सप्रेस कर पा रहे हो, विच इज़ गुड, ठीक है ना। यहाँ पर अच्छा, ये तो हुई love marriage वालों की बात कि love marriage तो कर लोगे, पेरेंट्स की मर्जी से होएगी और निभा भी लोगे, बहुत बढ़िया। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होंगे पाइल नंबर वन में जिनको मतलब कोई मिल ही नहीं रहा है love करने के लिए, तो love marriage कैसे करेंगे। तो भाई ऐसा है कि अगर आप love marriage के लिए कोई नहीं मिल रहा तो इट्स ओके, जब आपकी शादी होएगी तो वो बहुत अच्छे इंसान से होएगी, बहुत धूमधाम से भी होएगी। और यहाँ पर मतलब कैसे बोलूँ, एक लेट marriage या डिले marriage हो सकती है आप लोगों के लिए, लेकिन जब भी होएगी ना तो ऐसे बोलते हैं ना, देर से आए लेकिन दुरुस्त आए, वो वाली कहावत आप लोगों के लिए बिल्कुल सच होने वाली है। क्योंकि आपके जो पार्टनर होंगे चाहे वो देर से आए लेकिन वो बहुत अच्छे होंगे, सब लोग ऐसे तारीफ करेंगे कि यार व्हाट अ फाइंड, मतलब बहुत ही बहुत ही अच्छा इंसान है, बहुत ही मतलब काबिल इंसान है। और एकदम आपने जैसे मैनिफेस्ट करा हो ना अपने एक ड्रीम का पार्टनर को, उस तरीके के वो होने वाले हैं, मतलब आपके ड्रीम पार्टनर होने वाले हैं वो, उनके अंदर वो सारी क्वालिटीज़, वो चीज़ें होने वाली हैं जो एक आपने मैनिफेस्ट करी होगी कभी ना कभी। और अगर आप मैनिफेस्टेशन करते हो ना तो बहुत अच्छी बात है, आपके लिए बहुत अच्छा भी रहेगा मैनिफेस्टेशन करना। आप अपने पार्टनर को मैनिफेस्ट कर सकते हो, विच इज़ गुड। पता है मैंने जब मैनिफेस्टेशन किया था ना, पहले मैं अपने पार्टनर को लेके मैनिफेस्ट नहीं करती थी बिकॉज मुझे मेरी मैनिफेस्टेशन टच वुड बहुत स्ट्रॉन्ग है और बहुत टाइम का प्रैक्टिस भी है, तो मैं एक्चुअली मैनिफेस्टेशन नहीं करती थी पहले because I was not ready for marriage. लेकिन जब I was ready for marriage तो मैंने मैनिफेस्टेशन किया एंड I swear मैंने जो मैनिफेस्टेशन किया था, मैंने सिर्फ एक ही बार अपने जर्नल में लिखा था, तो मैंने लिख कर मैनिफेस्ट किया था अपने पार्टनर को। और मैंने एक बार मैनिफेस्ट किया था अगस्त में, अगस्त 2020 में मैंने मैनिफेस्ट किया था अपने पार्टनर को, वो भी अराउंड लाइक आफ्टर 20, जैसे अगस्त में 20 तारीख के आसपास कुछ मैंने वो मैनिफेस्टेशन किया था प्रोसेस। और उसके बाद 13 अक्टूबर को मैं अपने पार्टनर से पहली बार मिली थी और लिटरली हम लाइफ में पहली बार मिले थे। मुझे तो उनका नाम भी नहीं पता था जब मैं उनको देखने के लिए गई थी कि वो उनका नाम क्या है। और आ, हमारे मिलने के कुछ भी देर बाद, मतलब शाम तक हम लोगों का रोका हो चुका था, मतलब he was like my dream partner literally. हमारी शादी दिसंबर में हुई थी 2020 में ही। तो मैं मतलब यहाँ पे ये बोलना चाह रही हूँ, मैंने मैनिफेस्ट किया था उनको अगस्त में और 13 अक्टूबर को वो मेरे सामने थे और वो मेरे हो भी गए थे उसी एक दिन में। और जब दिसंबर में मैंने उनको वो अपना मैनिफेस्टेशन दिखाया कि मैंने इस तरह के पार्टनर को मैनिफेस्ट किया था, तो वो हैरान थे कि मैंने ये चीज़ें कैसे पता करी उनके बारे में, क्योंकि वो ऐसे ही हैं। और मैंने बोला कि मैंने आपके बारे में नहीं पता करी, <laughs> ये मैंने ना अपने ड्रीम पार्टनर के लिए लिखी थी कि वो कैसा होना चाहिए। So I am like really glad कि आप में वो सारी क्वालिटीज़ हैं। और मैं उनको देखते ही समझ गई थी कि यही है वो।
So manifestation is a really strong tool if you really want to you know have something in your life that is very you know important for you. Like मैंने अपनी जॉब को मैनिफेस्ट किया था, मैं हमेशा से यही जॉब करना चाहती थी। प्लस प्लेस को मैनिफेस्ट किया था कि मैं किस प्लेस पे जॉब करना चाहती हूँ। फिर मैंने अपने पार्टनर को, जैसे कि आपकी जॉब, आपका पार्टनर आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन होता है लाइफ का, तो उनको मैनिफेस्ट किया था, तो वो भी बिल्कुल वैसे ही मिले जैसे मुझे चाहिए थे, टचवुड। तो मैनिफेस्टेशन अगेन मैं बहुत एम्फेसिस कर रही हूँ इस चीज़ के ऊपर, एक बहुत ही ग्रेट टूल है। और आप अभी उस फेज़ में चल रहे हो जहाँ पे अगर आप मैनिफेस्टेशन करते हो अपनी लाइफ में तो you can manifestation wonder, you can manifest wonder actually for you. तो आप चाहे जॉब मैनिफेस्ट करो या फिर अपने पार्टनर को मैनिफेस्ट करो, आप उसको बिल्कुल ही वैसा मैनिफेस्ट कर लोगे जैसा आप चाहते हो। इतनी स्ट्रॉन्ग अभी आपके अंदर है कैपेबिलिटी मैनिफेस्ट करने की। कई बार होता है ना, हम अपनी पावर्स में होते हैं जहाँ पे हम जल, जल्दी मैनिफेस्ट कर सकते हैं, तो आप अभी अपनी उस पावर में हो तो आप मैनिफेस्ट करो। ये साल आपके लिए बहुत अच्छा जाने वाला है 2023 मैनिफेस्टेशन के लिए। तो देखना आप वैसे पार्टनर को मैनिफेस्ट कर लोगे जैसे को आप चाहते हो मैनिफेस्ट करना, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है। तो आप जर्नल लिखोगे तो भी अच्छा है, बाकी बोल के भी मैनिफेस्टेशन कर सकते हैं। अलग अलग प्रोसेस होते हैं, you can learn that also. और चाहो तो मुझसे भी सीख सकते हो, उसके लिए मुझे डीएम कर देना इंस्टा पे या फिर मेल भेज देना, मैंने स्क्रीन पर वो डिटेल डाली हुई है, so that I could help you because you need help. यहाँ पे दिखता है आपकी पाइल को देख के। एनीवेज, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ arranged marriage वालों के लिए भी, तो देखो आप मैनिफेस्ट कर लोगे अपने ड्रीम पार्टनर को। हालांकि स्टिल आपको थोड़ी एंजाइटी या डर तो लगेगा शादी से पहले, और शादी के बाद भी you will realise कि देखो आपके पार्टनर तो ठीक है, लेकिन आपके इन-लॉज वगैरह इतना ज़्यादा सपोर्टिव नहीं होने वाले और वो काफ़ी आप लोगों को परेशान करने वाले हैं और आपको काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस में डालने वाले हैं, लाइक यहाँ नहीं जाना, ये नहीं करना, ये नहीं खाना, ये नहीं पहनना, उस तरह के इन-लॉज होते हैं ना, कुछ हर चीज़ पे रिस्ट्रिक्शंस लगा देते हैं कि नहीं ये तो मतलब ऐसे होना चाहिए, वैसे होना चाहिए, तुम इस टाइम पे उठो, इस टाइम पे सो। सो बहुत ना क्लिंगी से इन-लॉज हैं आपके, लेकिन आपके पार्टनर बहुत अच्छे हैं, वो बिल्कुल आपको वैसे ही मिलने वाले हैं। पहली बात तो जैसा आप मैनिफेस्ट करोगे। दूसरी चीज़ अगेन वो आपकी ट्विन फ्लेम है, तो ट्विन फ्लेम एनर्जीज बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। एक चीज़ मैं बोलूँगी, आप ना शादी के बाद बहुत ज़्यादा चेंज होने वाले हो, और एक ये फोर्स्ड चेंज नहीं है, आप अपने you know partner के प्यार में चेंज होगे। मतलब वो इतना आपको प्यार देंगे, इतना प्यार देंगे कि आप और ज़्यादा मतलब पोलाइट, और ज़्यादा स्वीट, और ज़्यादा प्यारे, और ज़्यादा मतलब कोमल हृदय वाले, और ज़्यादा स्वीट, और ज़्यादा मतलब एकदम क्यूट हो जाओगे कि मतलब आपको पता है that you have that partner, that kind of a partner in your life ना, जिसके लिए आपको लड़ाई झगड़ा करने का जरूरत नहीं है, आप बहुत शांत हो जाओगे after marriage, which is very good. पता है लाइफ में कोई ऐसा इंसान आ जाए जो आपको शांत कर दे, शांत कर दे इन द सेंस जोर ज़बरदस्ती से नहीं, अपने प्यार से आपको सुकून पहुंचा दे, तो यार इट्स सच अ ब्लेसिंग, हाँ इट्स सच अ ब्लेसिंग।
एक चीज़ और है यहाँ पर, आपकी फाइनेंशियल कंडीशंस है वो इमेंसली ग्रो करेंगी आफ्टर marriage. तो वो चाहे वो पार्टनर का पैसा हो या खुद भी पैसा कमा रहे हो, क्योंकि लगता है इंडिपेंडेंटली भी पैसा कमाओगे तो you will earn good after marriage. आपका बहुत मतलब लक एनहेंस होने वाला है आफ्टर marriage और it will be a very good marriage for you. In laws के साथ तो नहीं बनने वाली क्योंकि वो लायक ही नहीं है बनाने के, तो वो आप चाहे कितनी कोशिश कर लो वो आपको थोड़ा परेशान करेंगे और फिर आप ना गिव अप कर दोगे। आपको लगेगा ठीक है ना, मैं अपनी लाइफ एंजॉय करती हूँ, छोड़ो ना, ये तो मानने वाले नहीं है। पार्टनर आपके हमेशा सपोर्ट में रहेंगे, चाहे love marriage करो चाहे arranged marriage करो, आपके पार्टनर मतलब आपका पूरा ख्याल रखेंगे, ह्यूमन शील्ड के जैसे बिहेव करेंगे कि जैसे वो आपकी शील्ड है जीती जागती, कि कोई भी आपको कुछ भी कह रहा है ना तो अड़ जाएंगे कि नहीं नहीं मेरा बंदे को या मेरी बंदे को कोई कुछ नहीं कह सकता। तो that is a very sweet relationship. Enjoy करोगे शादी के बाद खूब, और आपकी जो लाइफ है आफ्टर marriage वो बहुत अच्छी रहने वाली है। बेसिकली अपने पार्टनर के साथ अच्छी बॉन्डिंग बनेगी, इन लॉज के साथ तो नहीं बन रही, लायक भी नहीं है वो, कह सकते हैं मतलब फैमिली है बेशक पर फैमिली वाली वाइब्स नहीं है यहाँ पे। और बाकी तो सब कुछ अच्छा है आपकी शादी के बाद मोस्टली चीज़ें। और अगर आपको किसी रीडिंग में बेबीज़ के बारे में भी जानना हो तो मुझे वो बताना कमेंट सेक्शन में लिख के, तो सो that मैं उसकी एक, या तो अलग वीडियो बनाऊंगी या फिर शादी के बाद की आपकी लाइफ और बेबीज़ का क्या इक्वेशन रहने वाला है उस चीज़ के ऊपर वीडियो बनाते हैं, बड़ा मज़ा आएगा। तो कमेंट सेक्शन में बताना if you really want to see that video also, so that एक लंबी वीडियो बन जाएगी। तो इसलिए अगर आपको लंबी वीडियोस पसंद है तो आप मुझे वो भी बता सकते हो, तो मैं और लॉन्ग वीडियो बनाऊंगी ताकि और डिटेल्स को हम कवर कर सकें। And thank you so much for watching. Like share subscribe जरूर करना चैनल को, जाके मुझे Instagram पे भी फॉलो कर लो। और thank you so much for watching, bye bye. Hello pile number two, जिन लोगों ने भी पाइल नंबर टू को चूज़ किया था, welcome to pile number two. और चलिए देख लेते हैं कि आज की रीडिंग आपको क्या बताने वाली है। सो ओके, अगर आज की हम रीडिंग की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा मैं बोलूँगी पॉजिटिव है, कुछ चीज़ों को छोड़ के, पर हम सब चीज़ों के बारे में बात करते हैं यहाँ पर। सबसे पहले बात करते हैं love marriage होगी या arranged marriage होगी। देखने में बड़ा मज़ा आएगा ना। बहुत सारे लोगों को एक क्यूरियोसिटी रहती है कि love होगा या arrange होगा, arrange कम love होगा। मुझे तो लगता है बेस्ट है कि love कम arrange हो, जहाँ पर आप प्यार भी करो और आपको परिवार की ब्लेसिंग्स भी मिल जाएंगे। It's, it's a very beautiful feeling. और यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चांसेस है पाइल नंबर टू के लिए, या तो आपकी love कम arranged marriage होगी या फिर आपकी arranged marriage होगी। भाग की शादी की प्लानिंग नहीं करने वाले पाइल नंबर टू वाले, because बहुत ही ज़्यादा शरीफ हो आप लोग। शरीफ तो खैर सभी होते हैं जब तक पकड़े ना जाए, <laughs> बट आप लोग शरीफ इन द सेंस आप लोग बहुत सुलझे हुए इंसान हो, आपको हमेशा पता है, you are very mature from शुरू से। आप जैसे घर में बड़े भाई बहन होते हैं ना, तो आप लोग बड़े भाई बहन मिलोगे पाइल नंबर टू वाले, तो आप लोग ज़्यादा समझदार हो, ज़्यादा मैच्योर हो, आपके ऊपर जिम्मेदारियां भी हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी है, तो आप थोड़ा ध्यान देते हो। पर स्ट्रॉन्ग चांसेस है love marriage होने के भी, तो love marriage भी घर वालों की मर्जी से ही होगी और arranged marriage तो होएगी ही।
खूबसूरत marriage है, आपके जो पार्टनर होंगे अच्छे पैसे वाले होंगे, सिक्योर्ड लाइफ आपको देंगे। न्यूक्लियर फैमिली में रहते हुए ज़्यादा दिखाई दे रहे हो शादी के बाद कि न्यूक्लियर फैमिली में रहते होंगे और मतलब अपना सिटी में रह रहे हो, जॉब की वजह से अलग जाके रहने लग जाओगे, तो वो चीज़ें यहाँ पे ज़्यादा दिखाई दे रही है। और इन्जॉय करोगे काफ़ी अपनी लाइफ को, लेविश लाइफ जियोगे शादी के बाद, मतलब घूम रहे हो फिर रहे हो, पति मतलब खूब आपको इन्जॉय करा रहे हैं या सरप्राइजेस दे रहे हैं बर्थडे के ऊपर, ऑप्शंस हैं आपके पास, खूब घुमा रहे फिरा रहे हैं, आपको गिफ्ट्स दे रहे हैं। वेरी गुड ना, नाइस। यहाँ पे पास्ट में मुझे एक ब्रेकअप दिखा रहा है, दिखाई दे रहा है आपके लिए। इवन आपके पार्टनर का भी हो सकता है, आपका भी हो सकता है, जो कि बहुत ही डिप्रेसिंग था, पर उस फेज़ को आप भूल चुके हो, निकल चुके हो। अभी टाटा बाय बाय करो उस फेज़ को, मूव ऑन करने का टाइम आ चुका है और बहुत सारे लोग मूव ऑन भी कर चुके होंगे, which is very good. Struggle बहुत है आपकी लाइफ में, बट शादी के बाद you will have a blessed life, ये ज़्यादा कह सकते हैं, बिकॉज पार्टनर बहुत एस्टेब्लिश्ड लगते हैं यहाँ पर। पार्टनर बहुत मतलब इस तरह के इंसान है, स्ट्रॉन्ग है, उनका एटीट्यूड इस तरीके का है कि किसी भी काम में हाथ डालते हैं तो उस काम को पूरा कर देते हैं, तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग इंसान है। दूसरी चीज़ है, बहुत ही प्यारा रिलेशनशिप है आप दोनों का, विद डिवाइनली गाइडेड, मतलब यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स हैं, परिवार की ब्लेसिंग्स हैं, एंजल्स की ब्लेसिंग है, एंसेस्टर की भी ब्लेसिंग्स हैं। आप हो सकता है अपने दादा दादी या किसी और ओल्ड इंसान के करीब हो अपनी ज़िंदगी में, तो उनकी बहुत ब्लेसिंग्स है, उनकी काफ़ी ब्लेसिंग्स हैं आपके ऊपर, तो वो हमेशा आपके रिश्ते को, आपकी ज़िंदगी को ब्लेसिंग देते हुए चलेंगे। मतलब चाहे वो इस दुनिया में रहे या ना रहे, पर उनकी ब्लेसिंग्स हमेशा आपके साथ रहने वाली है, चाहे कितना भी स्ट्रगल करना पड़े, लेकिन जो एंड रिजल्ट होगा वो हमेशा आपके लिए अच्छा होगा, ठीक है ना। एक अच्छे एंड रिजल्ट तक पहुंचोगे हमेशा। पेशेंस रख के चलते हो ना आप लोग, तो आपके सारे काम बन जाते हैं। जहाँ लड़ाई झगड़ा करा वहाँ प्रॉब्लम, जहाँ पेशेंस रखा वहाँ लाइफ में जीत गए, विच इज़ वेरी गुड। यहाँ पर देखो ऐसा लगता है चाहे arranged marriage हो या love marriage हो, आपके पार्टनर के क्रश होने वाले हो आप, मतलब वो आपको पसंद करेंगे पहली बार देखते ही, उनको आप पसंद आ जाओगे, बहुत अच्छे लगोगे। यहाँ पे अगेन ऐसा लगता है आपके पार्टनर अथॉरिटी वाली पोजीशन पे होंगे, उनकी फैमिली मतलब अच्छी पैसे वाली होगी, हो सकता है आपके भी पेरेंट्स वगैरह पैसे वाले हों, खानदानी आप लोग भी मतलब पैसे वैसे वाले हों, तो वो चीज़ भी दिखाई देती है। तो पैसों के मामले में एक ईजी लाइफ है, अच्छी लाइफ जी रहे हो। स्पिरिचुअली भी कनेक्टेड हो आप काफ़ी ज़्यादा, लाइक टैरो रीडिंग में होंगे या फिर पूजा पाठ भी काफ़ी करते होंगे, विच इज़ गुड, करनी चाहिए, आपके लिए बहुत अच्छा है। अच्छा, बहुत सारे लोगों के लिए मुझे ऐसा लगता है कि आपकी ना जो marriage होगी वो अराउंड ट्वेंटी सेवन हो सकती है, ठीक है ना, अराउंड ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट इस एज के अराउंड ही आप दोनों, आप लोगों की शादी होएगी। और जब शादी होगी तो बहुत जल्दी हो जाएगा सब कुछ, पहले ही मतलब मिलने में रिश्ता देर लगेगी, या फिर अगर आप जैसे love marriage करने की सोच रहे हो तो सोचोगे पहले थोड़ा सा सेटल हो जाओ, जॉब वॉब कर लो, कमा वमा लो, उसके बाद शादी करने की सोचोगे ना तो इतनी एज तक पहुंच जाओगे। काफ़ी सारे लोगों के लिए है, कुछ लोगों की लेट थर्टीज़ में भी हो सकती है, लेकिन जब रिश्ता मिलेगा ना तो जल्दी से शादी हो जाएगी, कि मतलब एक दो तीन महीने में, छः महीने में सब कुछ हो हा के शादी वादी सब फाइनल, तो एक जल्दी शादी होएगी आपकी जब भी मतलब मिल जाएगा पर्सन, फिर डिले नहीं आने वाला। अच्छा, एक चीज़ की मैं आपको रेमेडी बताना चाहूँगी कि जैसे अभी कभी भी आपको लाइफ में स्टक महसूस होता है ना, तो क्योंकि स्ट्रगल्स कुछ है आपकी लाइफ में कि स्ट्रगल करोगे फिर लाइफ में कुछ मिलेगा, तो जब भी ना आप स्टक महसूस करते हो अपनी लाइफ में, तो आपको करना क्या है कि आप ये रेमेडी हमेशा के लिए करनी शुरू कर दो रोज़ के लिए कि सूर्य भगवान को जल चढ़ाओ, बहुत अच्छा रहेगा। गंगा जल मिला के चढ़ा सकते हो या फिर सिंपल जल चढ़ा लो, जैसे भी चढ़ाना है, उसमें गुड़ मिला लो, शहद मिला लो, हल्दी मिला लो, फूल, गुड़ हल्का फूल मिला लो, चावल मिला लो, सिंदूर मिला लो, ठीक है, कुछ भी गंगा जल मिला लो। और कुछ भी नहीं है तो कुछ भी मत डालो, कुछ है तो डाल लो, कैसे भी करो पर करो। ये रेमेडी आपके लिए बहुत ज़्यादा मतलब आपको सूट करेगी और बहुत आपको फल भी देगी। अच्छा, अगेन मुझे लगता है कुछ लोगों को एंजल नंबर दिख रहे हैं यहाँ पर, तो it's a very good sign for you कि अगर एंजल नंबर दिख रहे हैं तो यानी कि आप जो कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हो या फिर कुछ चाह रहे हो, कुछ आपकी इच्छा है तो वो पूरी होने वाली है, आप सही डायरेक्शन में हो, तो कीप मैनिफेस्टिंग और keep doing the what are you doing. आप बहुत अच्छे सोल हो, मतलब आपकी जो दिल है वो बहुत अच्छा है, आप काइंड हो, आप बहुत प्यारे हो। आपके पार्टनर हैं जो वो भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन थोड़ा सा ऐसा लगता है यहाँ पे थोड़ा गुस्से वाले हो सकते हैं, ईगोइस्टिक से हो सकते हैं, थोड़ा सा एटीट्यूड भी है उनमें, पर स्टिल आप दोनों की फैमिली लाइफ है, जो मैरिड लाइफ है वो अच्छी दिखती है। तो ऐसा लगता है ये एटीट्यूड बाहर वालों के लिए ज़्यादा है और घर पे वो नहीं दिखाने वाले आपको एटीट्यूड। आप उनसे प्यार से बात करोगे, वो भी आपसे प्यार से बात करेंगे, तो मैरिज लाइफ आपकी अच्छी है। आप काफ़ी ज़्यादा मतलब एक दूसरे के साथ खुश रहोगे और इन्जॉय करोगे लाइफ को अपनी। प्यार दोनों में बहुत ज़्यादा होएगा। कई बार कपल्स में क्या होता है arranged marriage में, या फिर कई बार होता है शादी के बाद भी, चाहे love marriage ही क्यों ना हो, एक पॉइंट के बाद ना शादी के बाद क्या होता है कि love कहीं ना कहीं थोड़ा सा धुंधला हो जाता है, केयर और रिस्पेक्ट थोड़ी बहुत बच जाती है, उसके सहारे ज़िंदगी काट देते हैं लोग। लेकिन आप लोगों की शादी में हमेशा love बना रहेगा, चाहे आप साठ साल के हो जाओ, प्यार बिल्कुल जवान रहेगा आप दोनों का। और बहुत ही वो मेरे को चीज़ खूबसूरत लगी आप लोगों के रिश्ते के बारे में कि आपका प्यार बहुत जवान रहेगा। आपके पर्सन है ना, हो सकता है थोड़े बड़े हों एज में आपसे, और हो सकता है हाइट में भी ज़्यादा बड़े हों, हाइट का गैप हो सकता है, काफ़ी लंबे हो सकते हैं, अच्छा खासे हट्टे कट्टे चौड़े हो सकते हैं आपके सामने, ठीक है। अगेन एज में भी बड़े हो सकते हैं, एज गैप भी हो सकता है आप दोनों के बीच में। मेच्योरिटी लेवल सेम सा ही लगा लो, उन्नीस बीस का फ़र्क है। आपके पार्टनर थोड़े सा ज़्यादा मेच्योर होंगे आपसे, मतलब जो मेल होंगे इस पाइल में वो ज़्यादा मेच्योर होने वाले हैं, फीमेल कंपैरेटिवली कम, बाकी तो वैसे वो भी मेच्योर हैं। दोनों ही ना काफ़ी शांत किस्म के हो लोग, मतलब जब तक ज़्यादा कोई छेड़ता नहीं ना तो तब तक आप कुछ बोलते नहीं हो, मतलब अपने काम से मतलब रखना है, अपनी चीज़ों से अपनी ज़िंदगी से मतलब रखने वालों लोगों में से हो। किसी की ज़िंदगी में खाम खा इंटरफेयर नहीं करते, गॉसिप्स वगैरह में नहीं पड़ते हो, ज़िंदगी खुश हो के बिताने में बिलीव रखते हो और अपनी लाइफ के ऊपर फोकस करने में बिलीव रखते हो। आपके पार्टनर काफ़ी एक्सप्रेसिव है, उनको चाहे प्यार आ रहा हो, गुस्सा आ रहा हो, चाहे कुछ भी बोलना हो, if he is feeling any kind of emotion, तो वो हमेशा आपको बता दिया करेंगे कि उनको क्या फील हो रहा है। वो अपनी मन की बात मन में नहीं रख सकते। अच्छी चीज़ है, बुरी चीज़ है, वो आपको <laughs> डिसाइड करना है, पर या दैट हिज और she that his nature और हर नेचर कि वो अपनी बातें एक्सप्रेस कर देते हैं हमेशा। आपको पैम्पर बहुत करा करेंगे वो, गिफ्ट्स वगैरह दे के, बर्थडे एनिवर्सरीज पे सेलिब्रेशन करना या सेलिब्रेट करना चीज़ें उनको बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको प्लांट्स बहुत पसंद है ना या फ्लावर्स बहुत पसंद है तो वो आपको वो ज़रूर बहुत सारे देंगे और उनको बहुत अच्छा लगता है। और मे बी उनको माउंटेन्स पे जाना अच्छा लगता हो या आपको नेचर या ग्रीनरी बहुत अच्छी लगती होगी तो वहाँ पर भी वो आपको लेके जाएंगे घुमाने फिराने के लिए। जहाँ पे पाइन ट्रीज होते हैं ना, वैसी जगह है उनको बहुत अच्छी लगती है, तो वहाँ पे वो जाएंगे। हो सकता है पाइन ट्री या पाइन कोन्स किसी से रिलेटेड हो यहाँ पर पाइल में, सो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर लिख के बताना। यहाँ पे ना ऐसा भी लगता है कि शायद ना एक टाइम ऐसा आए जो लोग love marriage करना चाह रहे हैं, इवन arranged marriage भी, कि आपको लगे कि ये रिश्ता या इस इंसान से आपकी शादी नहीं हो सकती, लेकिन फिर हो जाए। तो ये भी कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि एक बार तो वो बिल्कुल डर जाएंगे कि शायद गया ये रिश्ता भी नहीं बचने वाला, भी नहीं, नहीं होगी इससे शादी, बट नहीं, आप सर्वाइव कर लोगे उस चीज़ को और दोबारा एक दूसरे के साथ आ जाओगे। दोबारा इन द सेंस मतलब कभी कभी लगता है ना ऐसा, लेकिन होगा नहीं। इंजॉय करोगे एक दूसरे के साथ, खुश रहोगे, प्यारा एक मतलब सुंदर रिश्ता निभाओगे, विच इज़ गुड। मेहनती बहुत ज़्यादा हो। देखो मुझे ना बहुत सारे लोगों के लिए ऐसा लग रहा है जो love marriage करना चाह रहे हैं ना पाइल नंबर टू के लोग, तो आपको बहुत ही यंग एज में प्यार हो गया था, बहुत यंग एज में मिल गए थे आपको आपके पार्टनर। कुछ लोगों का तो स्कूल टाइम से शायद अफेयर चल रहा है, जो कि बहुत स्वीट लगता है। अभी तो मतलब इस एज में आके तो ऐसा लगता है बहुत क्यूट लगता है स्कूल टाइम रोमांस। जब खुद की एज में थी ना मैं, मतलब खुद स्कूल में थी तब मुझे बहुत भयंकर लगता था स्कूल टाइम रोमांस के, ओ माय गॉड अभी से मतलब स्टार्ट हो रखे हैं, ऐसा थोड़ी ना होना चाहिए। एनीवेज कुछ लोगों को अच्छा लगता है और जिन लोगों को अच्छा लगता है उनके लिए तो सही है। थोड़ा सा कैमरा एडजस्ट करती हुई मैं, ओके, यहाँ पे ना कुछ ऐसे मैसेजेस हैं जिनको मैं ना एक्चुअली जानना चाह रही हूँ। काफ़ी सारे मैसेजेस मुझे यहाँ पे ऐसे फील हो रहे हैं, बड़े क्लियर मुझे वर्ड नहीं मिल रहे उनको बताने के लिए। ऐसा लग रहा है जैसे कोई रोमांटिक मूवी आप लोगों को देखना है, या आप मतलब कोई रोमांटिक मूवी या रोमांटिक सॉन्ग आप लोगों का कुछ है कि ये पर्टिकुलर इंसान के लिए भी हो सकता है, कुछ लोगों के लिए भी हो सकता है कि जैसे कोई रोमांटिक मूवी आप देखते हो साथ में, या फिर उससे आपने आपको रिलेट महसूस करते हो कि ये रोमांटिक मूवी जैसी चल रही है, इसकी स्टोरी और आपकी स्टोरी सिमिलर है। ये चीज़ मुझे कुछ लोगों के लिए दिखाई दे रही है।
Which is nice if it's similar or it's not, but maybe this is a message for someone particular. अगर आपको ये मैसेज मिल रहा है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। अच्छा, मैं शादी के दिन की अगर मैं बात करूँ ना आपकी, कि आप लोगों का शादी का दिन कैसा होगा, तो बड़ा खूबसूरत होने वाला है। थोड़ा सा मिनिमलिस्टिक भी दिखता है, लेकिन आप लोग सुंदर बहुत लगोगे साथ में और बहुत ही प्यारी सी शादी होगी। जैसे मेरे को पता है कैसी वाइब आ रही है आपकी शादी से, जैसी आलिया भट्ट और रणबीर की शादी थी ना, लोगों को मतलब कई लोगों को बहुत पसंद आई थी, कई लोगों को थोड़ी मिनिमलिस्टिक सी लगी थी, थोड़ी वो वैसी वाली वाइब्स आ रही है, लाइक फुल ऑफ love. हालांकि टू बी ऑनेस्ट मुझे तो नहीं अच्छी लग रही थी कुछ। मेरे को आलिया का लुक अच्छा लगा था, रणबीर का लुक भी अच्छा लग रहा था। बाकी घर की बालकनी में शादी करना it's a money saver idea, otherwise I am not into it. मुझे तो डेस्टिनेशन वेडिंग अच्छी लगेगी। <laughs> मतलब जैसे कटरीना की शादी हुई थी ना यार, वो है धांसू मज़े, ठीक है। वो आपकी शादी की वाइब्स है ना, वो मुझे रणबीर आलिया की शादी जैसी लग रही है। तो ये तो आपको पता होगा कि आपको पसंद है या नहीं पसंद है। बाकी तो हो सकता है कुछ लोग आए आपकी शादी में, मतलब एक इंटीमेट अफेयर कर सकते हो आप लोग शादी को लेकर। जैसे उनकी शादी में भी कम ही लोग थे ना, तो वो चीज़ भी हो सकती है आप लोगों के लिए कि कम लोग आए, इंटीमेट अफेयर हो एक शादी आप लोगों की। आपके घर में अगेन आपके जो बड़े होंगे ना, कोई दादा दादी वगैरह, वो आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेंगे। हो सकता है शादी के लिए भी जो love marriage करना चाह रहे हैं उनमें भी वो मना लें, या फिर वो उनका जो डिसीजन हो फाइनल वो चले। ये चीज़ भी यहाँ पे दिखाई देती है। स्पिरिचुअलिटी से काफ़ी ज़्यादा जुड़े हुए दिखाई दे रहे हो आप। मतलब जो मेल है ना, मुझे मेल नहीं फीमेल्स हैं जो इस पाइल नंबर टू में, मुझे ऐसा लगता है कि वो काफ़ी ज़्यादा बिलीव करती है टैरो रीडिंग पे। और ये एक टाइम आएगा शायद आपकी लाइफ में जहाँ पे आप ऑब्सेस्ड हो जाओगे इन चीज़ों से और आप शायद सीखने की भी कोशिश करोगे, जो कि आपके लिए फ़ायदे हैं। अगर आप सेल्फ के लिए सीखोगे ना टैरो कार्ड रीडिंग तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो कुछ लोग अगर सीखना चाह रहे हैं तो आप ऐसा कर सकते हो, ये आपके लिए अच्छा होगा, आपको हमेशा गाइडेंस मिलती रहेगी। अदरवाइज अदर ऑप्शन तो है ही टैरो रीडिंग को देखने वाला। So this is your overall reading. कुछ भी अगर आपको और पूछना हो कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हो। उसके अलावा आप ऑप्शन है आपके पास, personal reading करा सकते हो चाहो तो। डिटेल सारी मैंने स्क्रीन पे दे रखी है। Thank you so much for watching the video. Like share subscribe जरूर करना। Thank you so much, bye bye.